जोहर सबी को ज़ारखंड में आपका स्वागत है दोस्तो आईए आई ज़ारखंड के पक्वानों में से एक पक्वान या कहिए कि जो की चावल से बनता है दोस्तो तो देखिए यहां पे चावल ले Лिया है यह कैसा दोस्तो देखिए यह घर K प्योर धानist का कुटा हूप द अरवा चावल एक बड़ी कटोरी उड़त की डाल और एक चोटी कटोरी चने की डाल दोस्तों तो दोस्तों क्या करेंगे हम इसे अभी जो दोस्तों यह उड़त की डाल है दोस्तों इसे हम चावल में मिलाएंगे दोस्तों इस तरह से साथ ही साथ दोस्तों यह जो चने की डाल इसे भी हम इसमें मिलाएंगे दोस्तों और इस तरह से mix up कर लेंगे दोस्तों चने की डाल डालने से क्या होता है दोस्तों कि स्वाद आता है और उड़त की डालने से क्या होता है दोस्तों कि छिलका जो है वह हमारा बहुत अच्छा परफेक्ट बनता है तो आगे दोस्तों हम इसे मिक्सर में पीस लेंगे उसके बाद मैं दिखाती हूं कि कैसे छिलका बनाया जाता है दोस्तों इसका बैटर किस तरह से होता है चाहिए बैटर को तो दोस्तों देखिए यह रहा दोस्तों यह जो है हमारा बैटर देखिए किस तरह से यह इतना पतला है तो बस आभी इस तरह से इतना ही पतला ले ले दोस्तों और इसमें दोस्तों हम क्या करेंगे बस नमक करेंगे स्वाधनुसार दोस्तों इसमें नमक कर जूज कीजिए और फिर इसे आगे हम बनाएंगे दोस्तों किस तरह से तो दोस्तों मेरे जो चैनल है जारखंडी वेंजन उसको लाइक करें सब्सक्राइब करें दोस्तों कमेंट करें तो आगे अब दोस्तों चलिए छिलका बनाते हैं आए दोस्तों देखते हैं किस तरह से देखिए दोस्तों मैंने रिफाइन तेलों सरसोत तेल दोनों ले लिया है दोस्तों और अब ही अब छिलका के लिए देखिए दोस्तों किस तरह से मैं बैटर को यहां पे ताई में दोस्तों डाल रही हूं दोस्तों देखे दोस्तों किस तरह से मैंने पतले-पतले चिलके के लिए यहां बैटर डाल दिया अब दोस्तों देखिए इसे मैं ढगन से ढग रहे हूं कुछ एक दो मिनट के लिए ढखूंगी उसके बाद फिर ये जो छिलका है वो फिर बन के त्यार हो जाएगा दोस्तों इसे पलटूंगी तो आईए दोस्तों देखते हैं कि ये छिलका देखिए दोस्तों किस तरह से देखिए किस तरह से छेद छेद दोस्तों देखिए ये पका और छेद छेद हो गया अब भी से हम पलट रहें दोस्तों तो पलटने के बाद देखिए दोस्तों ये किस तरह से उपर में ब्राउन ह हुआ है अभी फिर इसको एक पलटन जो हो गया दोस्तों उसके बाद यह समझ लिए कि completely बन के त्यार है दूसरे साइड भी हम लगाएंगे दोस्तों सरसो रिफाइन का तो फिर यह क्या होगा सरसो के तेल डालने से यह और रिफाइन के तर लालने से यह क्रण्च होता है साथ यह जो है तवे से उचड़ता है दोस्तों तो देखिए हमारा चिलका यह बन रहा है दोस्तों इस तरह से मैं चिलके को त्यार कर लूँगी मोड़ करके पर इसे हम प्लेट में अभी रखते हैं दोस्तों सजाते हैं फिर मैं आपको और ज्यादा पे देखिए दोस्तों यह सब सबस्कों फिलाए दोस्तों पहले जब हमारी दादी थी सुभास उटती थी और वह क्या करTEE थे वह जाता होता है दोस्तों इससね बाद फिर चावल चावला नयांगर इससी वहां चलाते थे दोस्तों और क्या करती थी दादी ना ने पीशाहा है जूले पर भी हमें लोग है कलचि आले जकमाद पर किसी लिए भी सेञेर शासी पर भी ज एक है गर चावल हों उस से हैं ये जौई है कि ये हमारे नागपूर में दोस्तो एक समय की बाद है तो चावल वनती था दोस्तो अब द दोस्तो ये जो है वह हमारा है जो हमारा जो चलंक आजीATHAN करें लिदा खालाilt duduk है वो अब पूरा बन के तियार है दोस्तों और कितना अच्छा छिलका बना है दोस्तों इस छिलके को दोस्तों हम क्या करेंगे सीम आलू की सबजी मैंने अपने घर में बनाई थी दोस्तों तो देखिए ये सीम आलू की सबजी है दोस्तों सीम आलू की सबजी के साथ दोस्तो देखिए यह हमारा कितना अच्छा छिलका बन कर त्यार है सीम आलू की सब्जी के साथ दोस्तों हम छिलका रोटी को खाते हैं और यह बहुत स्वाधिश लगता है आप 4-5 छिलके खा जाएंगे दोस्तों तो दोस्तों मेरे चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें कमेंट कर और यह छिलका की जो रेसिपी है दोस्तों वो आप भी ट्राइ करें अपने परिवार वालों को बना करके खिलाएं तो मेरे वीडियो को देखने के लिए दोस्तों सभी को एक बार बहुत बहुत धन्यवाद जारखंडी जोहार नमस्कार